Hello friends, welcome to my YouTube channel. इस video में मैं आपको cables और suspension bridge के numerical बताऊंगा जब वो support पर से पास हो रही हो। ठीक है, support दो तरह के होते हैं, एक pulley support और एक roller support. ठीक है, pulley support इस तरह की होती है और roller support इस तरह का होता है। ठीक है, pulley support में जो केबल हम लोग यूज़ करते हैं वो कंटिन्यूस होती है। ठीक है, इस साइड को हम लोग बोलते हैं एंकर केबल और इस साइड की केबल को हम लोग बोलते हैं सस्पेंशन केबल। इसलिए टेंशन केबल कंटिन्यूस होने की वजह से tension in anchor cable equal to tension in suspension cable, वही मैंने इधर लिखा है tension in anchor cable equal to tension in suspension cable, जो कि टी के बराबर है। ठीक है, उसके बाद हम लोग निकालेंगे vertical pressure ऑन टावर, इसको हम लोग टावर बोलते हैं। ठीक है, इसमें vertical pressure जितने भी वर्टिकल कंपोनेंट है हम उनका समीशन ले लेंगे, तो टी कॉस बीटा और टी कॉस अल्फा। ठीक है, तो वही मैंने इधर किया है T cos alpha plus T cos beta. तो हम लोग टी कॉस अल्फा को हम लोग VA लिख लेते हैं। ठीक है, ये मैं आपको numerical में बताऊंगा कि VA वगैरह कैसे कैलकुलेट करते हैं हम लोग। ओके, उसके बाद हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑन टावर। ठीक है, T sine alpha minus T sine beta, तो वही मैंने इधर लिखा है T sine alpha minus T sine beta, इसमें टी कॉमन ले लिया तो ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑन टावर हो गया T into sine alpha minus sine beta. Okay, उसके बाद roller support, roller support इस तरह का होता है। ठीक है, इसको हम लोग सेडल बोलते हैं। ठीक है, ये एंकर केबल, ये सस्पेंशन केबल। ओके, इसमें जो केबल हम लोग यूज़ करते हैं ये कंटिन्यूस नहीं होती है, इसलिए जो टेंशन इन एंकर केबल और टेंशन इन सस्पेंशन केबल अलग अलग होगी और इसमें मूवमेंट बेस पर जीरो होता है। ठीक है, वही मैंने इधर लिखा है movement at base is zero और cable is not continuous so tension will not be same. ठीक है, इसके बाद हम लोग कैलकुलेट करेंगे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ टेंशन। ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ टेंशन जो है इस roller support में ये इक्वल होगा। ठीक है, क्योंकि ये मूव नहीं कर रहा है। ठीक है, क्योंकि आपने देखा होगा कोई भी suspension bridge वगैरह होता है उसके जो roller support होता है ऊपर मूव नहीं करते, इसलिए इसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा टेंशन का वो सेम होगा। वही मैंने इधर किया है TS sine alpha equal to TA sine beta equal to H। ठीक है, वही मैंने इधर किया है। ओके, उसके बाद हम लोग निकालेंगे vertical pressure ऑन टावर, जो कि होगा VT equal to TS cos alpha plus TA cos beta. Okay, तो हम लोग इसको VA लिख लेते हैं। मैंने अभी आपको बताया था, मैं आपको numerical में एक्सप्लेन करूंगा कि हम लोग VA वगैरह कैसे सॉल्व करते हैं। उसके बाद horizontal pressure on tower, horizontal pressure on tower वो होगा जीरो।
Because horizontal component equal है। ठीक है, मैं अभी आपको बताया था क्योंकि वो मूव नहीं करता इसलिए दोनों कंपोनेंट इक्वल होते हैं, इसलिए हॉरिजॉन्टल प्रेशर जीरो होता है उसमें। मैं एक numerical ले रहा हूँ ताकि आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ सके। numerical ऐसा है कि a cable supported on piers 80 meter apart has a dip of 8 meter. Find maximum tension in the cable which it carries a load of 30 kilonewton per meter. Find vertical pressure on the pier if backstay is inclined at an angle of 60 degree to the vertical when the cable passes over pulley or when the cable passes over saddle। ठीक है, तो ये हमें numerical दिया है। numerical ऐसा दिया है कि UDL की वैल्यू हमको दी है 30 किलोन्यूटन पर मीटर और जो हमें डिप दिया है वो दिया है 8 मीटर का। ओके, और ये जो A point और B point की डिस्टेंस है ये दिया हमें 80 मीटर। ठीक है, हमें निकालना है vertical pressure जब केबल पुली पर से पास हो रही हो और vertical pressure जब केबल roller support से या फिर सैडल से पास हो रही हो। ठीक है, ये सारी हमें गिवन वैल्यूज हैं। L small l जो कि 80 मीटर, डिप D जो कि 8 मीटर और UDL की वैल्यू दी है 30 किलोन्यूटन पर मीटर। ठीक है, पहले हम लोग निकालेंगे VA और VB। ठीक है, VA VB क्या formula क्या होता है, WL/2। जब UDL दिया होता है तो VA और VB की वैल्यू क्या हो जाएगी, VA और VB क्या होगा, ये वर्टिकल रिएक्शन VA और VB, ये हो जाएगा WL/2। ठीक है, W की वैल्यू हमें पता ही है 30, L की वैल्यू पता है 80/2। ठीक है, तो ये हो जाएगा 1200 किलोन्यूटन। ओके, उसके बाद हॉरिजॉन्टल टेंशन, हॉरिजॉन्टल टेंशन यानी ये HH, इसका formula क्या होता है, इसका formula होता है WL² upon 8D। हमें सारी वैल्यूज पता ही है, तो सारी वैल्यूज पुट करने के बाद H की वैल्यू कितनी आ गई, 3000 किलोन्यूटन। ओके, उसके बाद हम लोग निकालेंगे T max. ठीक है, T max कहाँ पर एक्ट करेगा, ये करेगा इधर T, ये T। ठीक है, तो T max का formula क्या होता है, V square plus H square. दोनों वैल्यू सेम ही है VA और VB, इसलिए कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग। तो मैंने VA use किया है, तो VA square plus H square, VA की वैल्यू पुट करी और H की वैल्यू पुट करी, तो इधर से T max की वैल्यू कितनी आ गई, ये आ गई 3231 किलो न्यूटन। ओके, इसके बाद हम लोग निकालेंगे vertical pressure ऑन पियर जब केबल pulley support से पास हो रही हो। ठीक है, तो मैंने अभी आपको फॉर्मूले बताया था, जब केबल pulley support से पास होती है तो इसका formula होता है ये VT equal to VA plus T cos beta. ठीक है, हमको बीटा की वैल्यू दी हुई है, बीटा की वैल्यू कितनी है 60। ठीक है, ये एंकर केबल है, ये सस्पेंशन केबल है। ठीक है, तो VT equal to VA plus T VT cos beta. तो VA की वैल्यू हमको पता ही है, VT की वैल्यू क्या है सॉरी ये VT नहीं, इधर T आएगा। T की वैल्यू हम लोगों ने निकाली ली। T की वैल्यू कितनी आई है, T की वैल्यू आई है 3231 किलो न्यूटन, ठीक है। तो ये हम लोगों ने वैल्यूज पुट की सारी, इधर से VT की वैल्यू आ गई जब केबल pulley support से पास हो रही है। ये वैल्यू कितनी आई है 2815.5 किलो न्यूटन, ठीक है। इसके बाद हम लोग निकालेंगे vertical pressure on pier when cable is passing over saddle, ठीक है। सैडल में मैंने अभी आपको बताया था कि ये केबल कंटिन्यूस नहीं होती, इसलिए टेंशन इन एंकर केबल और टेंशन इन सस्पेंशन केबल दोनों अलग अलग होंगी। तो इधर होगा TA, इधर TS, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, हमें वैल्यू चाहिए TA, ठीक है, क्योंकि formula में कौन सी वैल्यूज हो रही थी TA, okay. तो हम लोग क्या करेंगे, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इक्वल कर देंगे, तो यानी TA sine beta equal to H, ठीक है। तो बीटा की वैल्यू कितनी दी है 60, तो वही मैंने इधर किया है, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट दोनों के इक्वल किए, ठीक है। तो TA sine 60 equal to H, TA की वैल्यू कितनी आ गई इधर से साइन 60 इधर नीचे गया, H हम लोगों ने निकाल ही लिया, तो TA की वैल्यू आ गई 3464.2 किलो न्यूटन, ठीक है। इसके बाद हम लोग vertical pressure निकालेंगे, ओके। तो vertical pressure का मैंने अभी आपको formula बताया था। इसके बाद हम लोग vertical pressure निकालेंगे। vertical pressure का भी मैंने आपको formula बताया था, ये formula होता है VA plus TA cos beta, ठीक है। ये हम लोगों ने सारी वैल्यूज निकाली ली, VA निकाल ली, TA ये निकाली ली, cos beta, beta की वैल्यू 60 है ही। सारी वैल्यूज पुट करने के बाद VT की वैल्यू आ गई 2932.1 kilo newton, okay. I hope कि आपको ये numerical समझ में आया हो जब cables किसी भी support पर से पास हो रही हो। Thanks for watching my video. अगर आपका कोई सजेशन है या फिर आप चाहते हैं कि मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट ज़रूर करें। Thanks for watching my video. और आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to my YouTube channel. Thank you so much.